दोस्तों नमस्कार, the facts monster YouTube channel में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं चाँद के बारे में कुछ रोचक जानकारी। चाँद पर सबसे ऊँचे पर्वत का नाम मॉन्स हाइजन है तथा इसकी ऊंचाई सैंतालीस सौ मीटर है। टेलीस्कोप से देखकर सबसे पहले चंद्रमा का मानचित्र ब्रिटिश खगोल शास्त्री थॉमस हैरियट द्वारा बनाया गया था। चंद्रमा धरती के आकार का केवल 27 प्रतिशत ही है। चाँद प्रतिवर्ष हमारी पृथ्वी से चार सेंटीमीटर दूर होता जा रहा है। चंद्रमा का क्षेत्रफल अफ्रीका महाद्वीप के क्षेत्रफल के बराबर है। चंद्रमा का स्वयं का कोई प्रकाश नहीं होता है, वह सूर्य के प्रकाश का परावर्तन करता है। इस प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में एक दशमलव तीन सेकंड लगते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि धरती के अंदर लगभग नौ चाँद समा सकते हैं। धरती पर यदि आपका वजन 60 किलोग्राम है तो चाँद पर आपका वजन 10 किलोग्राम ही रह जाएगा, क्योंकि चाँद पर धरती की अपेक्षा लो ग्रेविटी है। पृथ्वी से देखने में चाँद का आकार गोल लगता है, लेकिन इसका आकार गोल नहीं है बल्कि अंडाकार है। चाँद पर पानी की खोज भारत ने की थी। भारत में 2008 में चंद्रयान मिशन के द्वारा चाँद पर बर्फ के रूप में पानी को खोजा था। नील आर्मस्ट्रांग ने चाँद पर अपना पहला कदम रखा था, तो उनके पैरों के निशान आज भी वहां मौजूद हैं और अगले कुछ लाखों सालों तक ऐसा ही रहेगा। ऐसा चाँद पर हवा ना होने के कारण है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो चंद्र ग्रहण हो जाता है। चंद्रमा की सतह से देखने पर पृथ्वी अपने मूल आकार से चार गुना बड़ी दिखाई देती है। साथ ही यह पूर्णिमा के चाँद की तुलना में 45 से 100 गुना अधिक चमकदार भी दिखाई देती है। चंद्रमा 2300 मील प्रति घंटे की औसत से गति से पृथ्वी की परिक्रमा करता है। धरती के मध्य से चाँद के मध्य तक की दूरी तीन लाख चौरासी हजार चार सौ तीन किलोमीटर है। भारत विश्व का चौथा देश है जिसने चाँद पर अपना झंडा फहराया है। चंद्रमा का वजन लगभग इक्यासी अरब टन है। सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति की क्रियाशीलता के कारण समुद्र में ज्वार और भाटा उत्पन्न होता है। पृथ्वी का चक्कर लगाते समय चाँद हमेशा एक ही हिस्सा पृथ्वी की तरफ रहता है, अतः दूसरा हिस्सा आज तक धरती से किसी मनुष्य ने नहीं देखा। हालांकि बाकी हिस्से का फोटोग्राफ लिया जा चुका है। चंद्रमा का दिन का तापमान 180 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जबकि रात का तापमान माइनस एक सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है।
अगर चांद गायब हो जाए तो धरती पर दिन केवल छः घंटे के लिए ही रहेगा। नासा ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाते हुए चांद पर वाईफाई कनेक्शन की सुविधा उपलब्ध कराई है, जिसकी स्पीड 19 एमबीपीएस की बेहद हैरत अंगेज है। पृथ्वी की परिक्रमा करने में चांद को 27.3 दिन का समय लगता है। चांद से आसमान नीला नहीं बल्कि काला दिखाई देता है, क्योंकि वहां प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। चंद्रमा पर छोटे छोटे भूकंप के झटके आते हैं, जिन्हें मून क्वेक कहा जाता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय चंद्रमा की सतह पर धूल का गुबार मंडराता रहता है। इसका असली कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आज की जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसी तरह हम आपको रेगुलर नई नई जानकारी से अवगत कराते रहेंगे। अतः आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।